हेलो दोस्तों क्या हल चाहल माइनम इस ये कर्टिक एंड इस वीडियो में आज हम लेके आहे हैं आपके पास एक न्यूज कि WC has resigned as statutory auditor for financial year 18-19 for reliance capital and reliance home finance this is a big news इन दोनों companies की तो लग गई उसके बाद आप देख सकते हो कि यहां पे इनका stock जो है वो fall हुआ है सीधा 6.4% in case of reliance capital and 4.23% in case of reliance home finance as per some news channel okay so अब हम देखते हैं कि इसका cause क्या बताया P WC ने resign करने का उन्होंने बताया कि हमने कुछ observations and हमने कुछ transactions ऐसी note की थी जिस पर हमने उनसे clarification मांगी थी लेकिन हमको वहां से सही से यह ढंका जवाब नहीं आया and हमने बहुत से issues उनके साथ time to time raise किये थे since feb 2019 plus एक बहुत ही बड़ा section आप पढ़ते हो अपने subject में वो है section 143 sub section 12 जिसमें एक fraud 1 के reporting होती है जिसमें आपको किया हूं में पर के सकता हूं हम उसक पहले board of characters को बताते हैं उसके बाथ board of characters को उसको अपनी characters report में इसको डिखाना होता है इंकेस वो वन से ज्यादा का होता है, वन करोट से ज्यादा का होता है, तो हम Board of Directors को बताते हैं, उससे जवाब मांगते हैं, उसके बाद हम CG को भी बताते हैं, उसमें भी reporting हुई है, उसके अलावा PwC ने क्या बताया, PwC ने बताया कि उनको वहां से धंक्या मिली, कि हम आपके against, lawsuit कर देंगे, हम आपके against, कोई legal action लेंगे, which is, which is, as they have called it, intimidation threat, आपने independence के topic में, auditors independence के topic में, अलग-अलग 5 type की threats पड़े होंगी, उसमें से last वाली जो item थी, वो थी यही वाली, intimidation threat, in case, आपको independence of auditor का topic नहीं पालूं, कि उसमें क्या था, तो आप यहां पे उसका video अभी मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हो, and important हो चुका है बहुत की topic, क्यूंकि इस पर questioning बनने के chances अब और भी जादा हो चुके है, पहले important था, लेकिन अब क्यूंकि एक news भी आ चुकी है, इस पर questioning बन जाकता है, so intimidation threat, उन्होंने कहा हमको मिली है, जिसकी वाज़े से हम independently अपना काम नहीं कर सकते, Big news, fine, अब इस पर Reliance का क्या response है, Reliance ने बोला कि इनके जो comments है, हम उसको नहीं मानते हैं, हमने इसको second time पर सब कुछ जो भी इनोंने पूछा हमने जवाब दिये हैं, उसके अलावा हम इनके against कोई lawsuit कर सकते हैं, हम इनके against legal action ले सकते हैं, अगर हमको legally advice किया जाएगा, Third thing, उन्होंने जो बोली है, वो है कि Parter, HD and Associates, बोलके एक साथ में auditor था, they will continue as the sole auditor now, सोचो इस चीज को, PwC, एक auditor resign कर चुका है, लेकिन second वाला continue कर रहा है, तो अब इस पे भी उंगले आउट सकते हैं कि तुम, भाई साथ, तुम क्यों लगे हुए हो, जब वो resign कर चुक है, उसने जो causes बताए हैं, वो तुम्हारे किसमें भी applicable होते हैं, exactly, those things are present in the company, सो इस पे भी अब एक obligation आ सकता है, इस पे भी अब एक question बैठ सकता है, basically इससे पुछताच हो सकते हैं, यह नहीं हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, सो बच्चों, यह जो news है, यह बहुत ही important है, आपके केवल exam के लिए नहीं, जो अगला exam आपका आने वाला है, केवल उसके लिए नहीं, क्योंकि उसके लिए आपको यहां से example मिलते हैं, यह आपका important है, also for the interviews, जो जो बच्चे अभी इस attempt में पास होने वाले हैं, जाके वहा आपके केर, बाबाए